शाहिद अफ्रीदी ने बताया सचिन धोनी को क्यों नहीं दी अपनी वर्ल्ड कप टीम में जगा नमस्कार दोस्तों आप सभी का हर्दिक स्वागत है हमारे इस चैनल पर शाहिद अफ्रीदी ने सचिन तंदूलकर और MS धोनी को अपनी सर्व कालीन विशुकप टीम में नहीं चुनने कारण का खुलासा कर दिया है उन्होंने अपनी विशुकप टीम में भारत की सिर्फ विराट कोली को जगा दी है अफ्रीदी द्वारा सचिन और धोनी को अपनी विशुकप टीम में शामिल नहीं करने पर क्रिकेट फैन सहीत विशेशक्यों ने भी हैरानी जताई थी अब शाहिद अफ्रीदी ने कहा है कि सचिन तनूरकर और महिंदर सिंधोनी दोनों उनके पसंदीदा भारत क्रिकेटर हैं उन्होंने कहा कि सचिन एवं धोनी महान है और उन्होंने भारत क्रिकेट के लिए काफी काम किया है मैंने विराट कोली को अपनी विशुकब टीम में इसलिए चुना क्योंकि उसे बल्लेवाजी करते हुए देखना शांदार और खूबसूरत लगता है भारते क्रिकेट से काफी प्रभावित है अफरीदी उन्होंने अपनी सर्वकालीन विशुकब टीम में सहीध अनवर और एडम गिलकृस्ट को ओपनर्स के रूप में चुना है विवकेट कीपर के रूप में एडम गिलकृस्ट पर ही अफरीदी ने विश्वास जताया वहाँ पर जिस तरह से क्रिकेट को चलाया जाता है और जो कमाई होती है उसे खेल और खिलाडियों में जिस तरह से निवेश किया जाता है उसके लिए भारते क्रिकेट का कायल हूँ भारत और पाकिस्तान के बीच खेला जाएगा क्रिकेट अफ्रीदी ने कहा कि मेरा मानना है कि क्रिकेट इकलादा तरीका है जिससे दोनों देशों के बीच तनाब कम होगा हमें लगातार क्रिकेट खेलना चाहिए क्योंकि जब हम एक दूसरे के देश जाते हैं तो ज्यादा से ज्यादा लोगों से संपर्क होता है और गलत फैमिया दूर होती है वो जबरदर्ट महौल था और मुझे लगता है कि हमें फिर से ऐसा करना चाहिए पाकिस्तान और भारत के लोगों अपने खिलाडियों से प्यार करते हैं और दोनों टीमों के मैच देखना चाहते हैं इस बीच उन्होंने एक राज से परता उठाया है अफ्रीदी ने खुल दोस्तों अगर आपको हमारी जानकारी पसंद आई तो कमेंट करके हमें जरूर बताएं और हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए और आगे भी ऐसी खबरे देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूने क्योंकि हम हर रोज ऐसी खबरे आ आपके लिए लाते रहते हैं धन्यवाद